आखिरकार चीन ने वही किया जिसका डर था। दुनिया ये सोच रही थी कि यहाँ पर अब युद्ध खत्म हो जाएगा क्योंकि युद्धाभ्यास सिर्फ सात और आठ तारीख तक होना था, लेकिन इसके बाद चीन ने कांड कर दिया और कांड करने के पीछे जिनपिंग के चीन के अंदर ही बहुत बड़ा बवाल भी मचा हुआ है। इन सब के लिए जिनपिंग का गुस्सा भारत के ऊपर क्यों फूट रहा है? क्या ताइवान चीन जंग में भारत की कोई भूमिका है जिससे डर रहा है चीन? जानेंगे क्या है मामला, क्यों उसकी जनता पूरी तरीके से भड़की हुई है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जिनपिंग को एक बड़ा फैसला लेना पड़ा कल, और ये फैसला क्यों लेना पड़ा उसके पीछे एक बड़ा कारण है। अगर ये फैसला जिनपिंग नहीं लेता तो जिनपिंग का बहुत बुरा हाल होगा। अब हुआ ये कि आपको याद होगा गोबर टाइम्स का जो ये एडिटर है हु, इसने जब पेलोसी की यात्रा होने वाली थी तब ये कहा था कि अगर पेलोसी का विमान हमारे हवाई क्षेत्र से गुजरा तो हम उसे मार कर गिरा देंगे। और जैसे ही ये बात कही, चीनी जनता पूरी जोश में भर गई और चीनी जनता को यही लगा कि ऐसा ही होगा और ऐसा होने के लिए वो तैयार हो चुके थे। स्क्रीन पर बैठकर टेलीविजन पर नजरें टिकाए बैठे थे कि किस तरीके से हम पेलोसी के जेट को मार कर गिराएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और पेलोसी का विमान आराम से ताइवान उतरा। ताइवान में जोशीले अंदाज में स्वागत हुआ और उसके बाद जो मशहूर बिल्डिंग है ताइवान की, बिल्डिंग 101 पर America ताइवान के दोस्ती के मैसेज फ्लैश होने लगे। अब ये सब कुछ जैसे होने लगा, इसमें सबसे ज्यादा बौखला गई है चीनी जनता। चीनी जनता ये कह रही है कि, और वो भी अपने राष्ट्रपति शी जिनपिंग से, कि पेलोसी को रोकने के लिए आपने कौन सी रणनीति अपनाई। देश में ऐसे लोग हैं जो राष्ट्रवादी हैं, उन्होंने सवाल करना शुरू कर दिया कि जब America का एयरफोर्स का जेट पेलोसी को लेकर मंगलवार रात ताइवान पहुंचा तो उसी समय कोई मिलिट्री एक्शन क्यों नहीं लिया गया। जिनपिंग अब यहाँ पे फंस गया और फंसने का कारण है अधूरा ज्ञान। अधूरा ज्ञान इसलिए क्योंकि गोबर टाइम्स ने जो बात कही जनता के मन में भर गई कि नैन्सी का जेट तो हम शॉर्ट कर देंगे, उसे गिरा देंगे। नैन्सी पेलोसी का जेट जब ताइवान की राजधानी ताइपे के सोंगसन एयरपोर्ट पर लैंड करने वाला था तो चीन में सरकार के समर्थकों की नजर टीवी स्क्रीन पर थी और वहां पर तो उल्टा हो गया। अब चीन की ऑनलाइन सोशल मीडिया में राष्ट्रवादी समर्थकों की आवाज सरकार के खिलाफ तेज हो गई। ट्विटर जैसे ही एक माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट है वीवो, जिसमें यूजर्स ने लिखना शुरू कर दिया, मुझे नहीं पता कि मेरे दिमाग में कितने ख्याल आ रहे हैं, ये बहुत ही शर्मनाक है। चीन के महान दीवार के बाहर खड़े लोग चीन पर हंस रहे हैं, हम एकदम कागज के ही शेर हैं। इससे पहले कई जगह पे ऐसे संदेश पोस्ट होने लगे, कहा जाने लगा गोबर टाइम्स ने जो कहा उससे बिल्कुल अलग हो गया है। कई लोग ये पोस्ट कर रहे हैं कि चीन की जनता बहुत नाराज है, उनके देशभक्ति की भावनाओं पर चोट पहुंचाई गई है। जब गोबर टाइम्स के एडिटर ने ये बात कही तो फिर जिनपिंग के मिलिट्री कमांडर्स ने उसे अंजाम तक क्यों नहीं पहुंचाया? जनता में इस बात को लेकर नाराजगी होने लगी। अब हुआ ये है कि हु के जो बड़े बड़े भारी भरकम शब्द हैं वो इस वक्त चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग के लिए बहुत बुरे साबित हो रहे हैं। एकदम से बैकफायर हो गई है और बैकफायर होने की वजह से जो गोबर टाइम्स का संपादक है हु, उसके लिए तो ऐसी स्थिति हो गई है कि देखना आप ये बलि का बकरा बन जाएगा। इस पर कार्रवाई जरूर होगी क्योंकि इस वक्त चीनी जनता में बहुत गुस्सा है इस। अब उसके बाद चीन ने सोचा कि ये ड्रिल तो खत्म हो गई, अगर हम ड्रिल रोक देते हैं तो फिर आगे क्या होगा, आगे हमारी जनता हमें नोच खाएगी। जिसके बाद जिनपिंग ने ये आदेश दे दिया है कि ड्रिल को रोकना नहीं है, ड्रिल को चालू रखो और उसी तरीके से आगे बढ़ाओ। ड्रिल आगे बढ़ गई है। अब ये ड्रिल आगे बढ़ने का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि युद्ध होगा। अब यहाँ पर बाइडेन ने किस तरीके से आग में घी डालने का काम किया है। बाइडेन ने कहा ये तो युद्धाभ्यास है, इससे कुछ नहीं होगा। हाँ, चीन थोड़ा आक्रामक हो गया है, बाकी इस युद्धाभ्यास से कुछ होने जाने को नहीं है। अब ये देखकर आपको यही समझ में आएगा यहाँ पर America चाह रहा है कि युद्ध हो। ऐसे में जब चीनी जनता भड़की हुई है, America भी चीन को उकसाने वाली बातें ही कह रहा है। या तो आप भड़क कर युद्ध करोगे या फिर और भी ज्यादा अपमानित होगे। पर रुकिए, ऐसा नहीं है कि ताइवान चुप बैठ गया है इस बार। इस बार ताइवान ने मौका गवाया नहीं है। हालात कैसे हैं आप ऐसे देखिए कि एक तो चीन के अंदर उसकी अपनी जनता उतर आई है अपने सरकार के खिलाफ, दूसरी तरफ चीन के अधिकारियों को कुछ दिख नहीं रहा है कि कैसे अपनी जनता को मनाएं। अब इसके लिए ये जो प्रवक्ता है इन्होंने एक अजीब सी बात कह दी। उन्होंने दिखाया कि चीन के कुछ रेस्टोरेंट हैं जो ताइवान के अंदर हैं। उन्होंने कहा कि ये प्रमाण है कि हमारे रेस्टोरेंट आपके देश में हैं, आप हमारे बिछड़े हुए नागरिक हैं और ताइवान हमारा है। ये अजीब सा एक स्टेटमेंट दिया जिसे आप यही कहेंगे कि अभी इनके सीनियर अफसर्स को बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है क्या कहना है क्या नहीं कहना है। अब जैसे ही ये चीज इन्होंने डाला कि हमारे देखो इतने सारे रेस्टोरेंट हैं, अड़तीस रेस्टोरेंट हैं, सड़सठ रेस्टोरेंट सांगशी नूडल के हैं, तो उसके बाद से उसी के ट्वीट के ऊपर ट्वीट आने शुरू हो गए कि हमने देखा चीन के अंदर के के 18, मैकडोनल्ड्स के 17, 19 बर्गर किंग के हैं। ये सारे तो America के हैं, मतलब चीन हमारा पार्ट है, America का पार्ट है। इसी तरीके के बहुत सारे आने लगे। जापान ने भी कहा कि हमारे 100 रामेन रेस्टोरेंट है ताइवान में, इसका मतलब ये जापान का हिस्सा है। का अर्थ ये है कि इस वक्त China के अधिकारी, China के बड़े से लेकर छोटे लेवल के नेता को समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे अपनी जनता को मोटिवेट करना है, और इस वजह से इन्होंने जंग को लगभग छेड़ने का ऐलान कर दिया है। क्योंकि अब ये यहाँ पर एक तो हो गए काफी दिन जिससे बंद है ये ताइवान स्ट्रेट, अब कितने दिनों तक आगे बंद रहेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। पर इन सब के बीच भारत के ऊपर भी भड़का हुआ है चीन। भारत के ऊपर इसलिए भड़का हुआ है क्योंकि श्रीलंका में भारत ने रोक दिया है चीन का युआन वेंग 5, जिसके बाद चीन ने भारत को वार्निंग देना शुरू कर दिया है, बोलना शुरू कर दिया है कि आप हमारे और श्रीलंका के बीच डिस्टर्ब कर रहे हो, ये बिल्कुल सेंसलेस है कि आप हमारे जहाज को आने नहीं दे रहे हो। अब ये स्पाई शिप आ रहा था अपने खास मकसद के लिए। अगर ताइवान में जंग छेड़ने का मूड बना चुका है चीन, तो यहाँ पर ये स्पाई शिप एक बड़ी भूमिका निभाता, लेकिन भारत ने उस भूमिका को निभाने से पहले ही तबाह कर दिया। बात दरअसल ये है कि ये स्पाई शिप यहाँ तैनात करके भारत की एक्टिविटी को भी देखता चीन, और दूसरी तरफ भारत के ऊपर दबाव बनाकर रखता कि अगर आपने ताइवान युद्ध में कुछ भी करने की सोची तो हम आपके ऊपर भी एक्शन ले लेंगे। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।